दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर मुशर्णा फुसेन और आज हम बात करने वाले हैं पाइल्स बिमारी के इलाज के बारे में पाइल्स बिमारी को क्या बिना सरजरी के ठीक किया जा सकता है? जी हाँ बिलकुल पाइल्स की बिमारी को बिना सरजरी के ही ठीक किया जा सकता है बढ़ती जाती है, एक्शुल में piles दो पिरकार के होते हैं, एक internal hemorrhoids या internal piles होते हैं, दूसरे external hemorrhoids या external piles होते हैं, जो internal hemorrhoids होते हैं, उनके अंदर जो मस्चे हैं, वो गुदा के अंदर ही रहते हैं, बाहर नहीं निकलते हैं, लेकिन मल के अंदर खून आता है, जो external hemorrhoids हैं उसमें जो मस्य बाहर की तरफ आ जाता है कुछ cases में ये मस्य अंदर चले जाते हैं जब मरीज खड़ा होता है लेकिन जब category 3 या grade 3 की hemorrhoids होता है तो ये मस्य पूरी तरह बाहर होता है फ्री वापस नहीं जाता है मगर common symptom ये होता है कि इसमें खून आता है fresh red color का लेट्रीन के साथ blood आता है और कभी कभी तो बहुत जादा blood आता है और जो painless होता है बिना किसी दर्द के ये खून आता है मरीज को लेकिन अगर ये खून दर्द के साथ आता है लेट्रीन में तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आपको anal fissure हो तो आई अब इलाज की बात करते है कि कैसे बिना सरजरी के आप piles को ठीक कर सकते है और वो कौन सा घरेलो नुस्खा है सिंप्ली बहुत सादा सरल और सस्ता नुस्खा है मुश्किल से आप 20-25 रुपे पड़े के इसाब से 5 दिनों में इस बिमारी को पूरी तरह से ठीक कर सकते है इसके लिए आपको दो काम करने की जरूत होगी पहला है कि आपको अपना lifestyle चेर्ज करना पड़ेगा या आपके जो dietary habits हैं उनको बदलना पड़ेगा आपको ऐसी चीजों का इस्तमाल करना पड़ेगा खाने पीने में जिनके अंदर फाइबर की मात्रा जादा होती है ऐसी चीजों में nuts आते हैं, almonds आते हैं, vegetables आते हैं, ब्रॉकली और साबुत अनाज जो होते हैं आप साबुत अनाज से बना ही बोजन करें आप गहूं, चना या जो जो भी आप भोजन के लिए साबुत अनाज का इस्तमाल करें इसको चाने ना, बिना चाने जो उपर का छिलका होता है उसके साथ ही इसको इसको इस्तमाल करें इसमें fiber की, vitamins की बहुत अच्छी मात्रा होती है और ये constipation को होने से रोकता है आप ऐसी चीज़ें ना खाएं जिन से constipation होता है उन में fiber काम होता है ऐसी चीज़ों में जैसे नोनवेज या मांसार जितने भोजन होता है उन में fiber की मात्रा काम होती है डेरी या दूद से बने जो प्रोड़क्स हैं उनमें fiber की मातरा कम होती है, जो बाहर के खाने हैं, junk food से हैं, fast food हैं, उनके अंदर भी fiber की मातरा कम होती है और यह constipation का कारन बनते हैं, तो ऐसी चीजों से आपको बचना पड़ेगा तो यह तो हमने बात की कि आपकोológ डाइट में क्या लेना है जो हम शुरू से बात कर रहे हैं कि इसका सरल और सस्ता वो लाज कौन सा है जिससे आप सरजरी से भी बच सकते हैं और पाइल्स को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं तो उसके लिए सिंपली आपको एक अंजीर नाम का फल आता है, पके हुए दो अंजीर के फल लें, सुबा खाली पिट, नाश्टे से पहले दो अंजीर खाएं और उसके उपर से ताजा गन्य का रस एक गिलास पी लें। शर्त यह है कि ये गन्य का रस जो हो ताजा होना चाहिए, विदिन टैन मिनिट साब गन्य का रस ताजा निकल वाके इस्तमाल करें। और उसके बाद शाम को जब आप रात का खाना खाते हैं, उससे कम सिंग्म 2-5 गंटा पहले जो इसब गोल की भूसी आती है, उसको गरम पानी में घोल दे एक गिलास में और इसको गोल के पी जाए। और फिर रात को सोते से में फिर से आपको 2 अंजीर खाने हैं, इस समय आपको गन्य का रस लेने की जरूरत नहीं है, उस समय आप एक गिलास गरम पानी इसके उपर से पी लें। ध्यान रहें कि आप जब सोने जाते हैं, और खाना जब आपने रात का खाया है, उसके बीच में कम सिकम दो डाइगंटे का अंतर होना चाहिए। इस पिरकेरिया को आप लगातार पांच दिन दो रहें, और पांच दिन के बाद आप जो गन्य का रस है, उसका सेवन आप बंद कर दें। बाकी जो चीज़े हैं, अंजीर, गरम पानी, इस सब गोल की भूसी इसको कंटीनू रखें अगले दो हफतों तक। तो इस तरह से आपको 20-22 दिन तक इस इलाज को कंटीनू करना पड़ेगा। और आप देखेंगे कि ऐसा करने से आपकी पाइल्स पांच दिनों में जो आपको ब्लेडिंग होती थी, जो मस्य भी बाहर आते थे, वो दीरे-दीरे कम हो जाएंगे, और ब्लेडिंग तो आपकी डेफिनिली पांच दिनों के अंदर ही ठीक हो जाएगी, और आपकी पाइ पर इगन्ने के रसके साथ अगर आप पांच दिन के लिए अंजीर इस्तेमाल कर लेता हैं, तो फिर आपकी बीमारी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी, दुबारे से बीमारी नहीं आएगी, और आपको किसी भी तरह की सर्जरी की जरूत नहीं पड़ेगी, हाँ शायद एक कं अपलर हेमरडक्टमी की जरूत पड़े, तो इस वीडियो का आप जाते से जादे लोगों को तक शेयर करें, तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक कर लें, शेयर करें, कमेंट करें, और अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, तो चैन आवाद!